How to remove WhatsApp bottom navigation gestures. आप सभी लाइव प्रूफ के साथ देख सकते हैं जो व्हाट्सअप का बॉटम में जो चैट शो कर रहा था वो मैंने ऊपर की साइड कर लिया है। तो कैसे मैंने करा है वो इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। काफ़ी लोग व्हाट्सअप को यूज़ कर रहे हैं बट जो चैट का सेक्शन है वो बॉटम में आ चुका है। तो कैसे आप इसको रिमूव करेंगे यानी कि डिलीट करेंगे, राइट। तो चलो शुरू करते हैं इस वीडियो को। काफ़ी छोटी इस वीडियो को मैंने रखा है, काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको साथ शेयर करने वाला हूँ। आपको क्या करना है, सबसे पहले आप देख सकते हैं मेरे पास ये व्हाट्सअप है और यहाँ पे मैं इसको ओपन करके दिखा देता हूँ। देख सकते हैं यहाँ पे जो व्हाट्सअप की चैट स्टेटस और यहाँ पे अपडेट्स कॉल सब ऊपर ही है, यहाँ पे बॉटम पे नहीं है, राइट। तो आपको क्या करना है, इसके लिए सबसे पहले यहाँ पे ध्यान से फॉलो करना है। Go to the Play Store application. Play Store पे जाने के बाद आपको प्रोफाइल पे टैप ऑन करना है, क्लिक ऑन द सेटिंग्स. अब आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा जनरल एंड नेटवर्क प्रीफरेंस, तो आपको जो है नेटवर्क प्रीफरेंस पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा ऑटो अपडेट एंड यहाँ पे आपको मिलेगा ऑटो अपडेट ऐप्स। तो सबसे पहले आप मेक श्योर करें कि आपका जो एप्लीकेशन है ऑटो अपडेट नहीं होना चाहिए। यहाँ पे आएगा डू नॉट ऑटो अपडेट्स, इसके आप कर दें क्लिक। बेसिकली ये रीज़न क्या है, क्यों आपको ये प्रॉब्लम आई है कि आपका जो व्हाट्सअप पे चैट है जो स्टेटस है वो बॉटम में क्यों आया है। एक्चुअली गाइस क्या होता है कि आपका जो व्हाट्सअप वो अप टू डेट हो चुका है लेटेस्ट वर्जन में, और इस लेटेस्ट वर्जन के कारण ही यहाँ पे जो चैट्स हैं वो बॉटम में आ चुकी हैं। तो ये हुआ कैसे मैं आपको बताता हूँ। आपके जब एप्लीकेशन प्ले स्टोर पर ऑटोमेटिकली अपडेट पे सेट है तो आपका प्ले स्टोर ऑटोमेटिकली एप्लीकेशन को अपडेट कर देता है बिना आपकी मर्जी के। तो ये चीज़ ना आप क्या करो कि आप इसको डोंट ऑटो अपडेट कर दो, यानी कि ऑटो अपडेट नहीं चाहिए। अगर आप ऑटो अपडेट रखते हैं तो आपका एप्लीकेशन सभी ऑटोमेटिकली अपडेट होगा, तो वैसे भी सही नहीं है, आपका डेटा भी खत्म होता है और कई बार कोई अपडेट अच्छा नहीं होता तो वो भी ऑटोमेटिक अपडेट हो जाता है। तो आप इसको ऑफ कर दें। यही रीज़न है कि आपका एप्लीकेशन यानी कि व्हाट्सअप ऑटोमेटिकली अपडेट हुआ है। अब आपको सेकंड क्या करना है वो है कि आप सभी जाएँ, मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे प्ले स्टोर पर बैक करते हैं, यहाँ पे लिखो व्हाट्सअप, आपको दिखाता हूँ यहाँ पे जो व्हाट्सअप का लेटेस्ट वर्जन है, जैसा कि आप सभी देख सकते हैं इस तरीके से अबाउट पे जाते हैं, about this app scroll down करेंगे यहाँ पे आप इसका वर्जन चेकआउट कर सकते हैं। मैं आपको दिखा देता हूँ इस तरीके से सी मोर पे क्लिक करेंगे, सॉरी गाइस यहाँ पे बैक करते हैं, इसका जो वर्जन है आप सभी देख सकते हैं two dot two four dot dot seven six. तो ये इसका जो लेटेस्ट वर्जन है, इसी अपडेट के बाद जो है व्हाट्सअप में ये प्रॉब्लम आनी शुरू हुई है। तो आपको क्या करना है, इस तरीके से बैक कर दो एंड यहाँ पे आपको क्या करना है, जो आपका सबसे पहले व्हाट्सअप पे जाओ आप, अब यहाँ पे आपको क्या करना है, इस तरीके से तीन डॉट्स पे क्लिक करो, सेटिंग्स के ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको चैट्स का ऑप्शन मिल जाएगा, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको मिल जाएगा चैट बैकअप, इसके ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ से आपको एक जीमेल सेलेक्ट कर लें। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो है आप इसको डेली रख सकते हैं या तो फिर वीकली रख सकते हैं, इन दोनों ही ऑप्शन को आप इस तरीके से टर्न ऑन कर दें, then tap on the backup. Okay, जैसे आप सभी बैकअप के ऊपर क्लिक करेंगे आपका जो फ़ोन है चैट्स को बैकअप कर देगा, इस तरीके से बैकअप होना शुरू हो जाएगा। तो आप इसको पूरा ही कंप्लीट होने देंगे, ठीक। तो जैसे ही आपका बैकअप हो जाता है अब आपको क्या करना है, इस तरीके से बैक करो एंड इस वाली व्हाट्सअप को आपको डिलीट कर देना है, अनइंस्टॉल कर दें एंड क्लिक कर दें डिलीट। तो गाइस जैसे आप सभी इस वाली व्हाट्सअप को डिलीट कर देंगे, डोंट वरी, हमने आपकी जो चैट्स फोटोज़ वीडियो सब कुछ बैकअप ले लिया है, आपका सेम टू सेम आ जाएगा। अब आपको क्या करना है, आपको जाना है क्रोम ब्राउजर को ओपन करना है, open the Chrome browser and click on the search bar. आपको सर्च बार पे क्लिक करना है क्रोम ब्राउजर के एंड वहाँ पे लिखना है व्हाट्सअप ओल्ड वर्जन। जी हाँ गाइस, आपको लिखना है व्हाट्सअप ओल्ड वर्जन APK। तो वहाँ पे आपको काफ़ी सारी वेबसाइट मिलेंगी, जो टॉप पे वेबसाइट आएगी वहाँ पे आप क्लिक कर देना।
और वहाँ पे आपको काफ़ी लिस्ट वाइज जो है व्हाट्सअप के ओल्ड वर्जन मिल जाएंगे। बेसिकली आपको करना क्या है कि व्हाट्सअप का ओल्ड वर्जन यानी कि पुराने वाला वर्जन डाउनलोड करना होगा, उसी में आपको जो है ये लाइक दोबारा से आपकी जो चैट्स अपडेट ऑप्शन थी वो ऊपर आ जाएंगी, ठीक है। तो आपको क्या करना है, वहाँ से आप क्या ध्यान रखेंगे मैं आपको बताता हूँ। प्ले स्टोर पे जाता हूँ, यहाँ से आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि आपका जो व्हाट्सअप है वो पुराने वाला होना चाहिए, ये वाला वर्जन नहीं होना चाहिए। जैसे कि आप सभी देख सकते हैं वहाँ पे आपको वर्जन का नंबर शो करेगा, तो वहाँ पे जो भी वर्जन आएंगे ना, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल के लिए आपको ये वाला व्हाट्सअप इंस्टॉल नहीं करना है, डाउनलोड नहीं करना है, जो कि है two dot two four dot five dot seven six. आपको वहाँ पे जो है इस तरीके से वर्जन मिलेंगे, वहाँ पे आपको मिलेगा two dot two four dot four dot seven six. जी हाँ दोस्तों, फाइव की जगह फोर होगा, थ्री होगा, टू होगा, वो वाला आप इंस्टॉल कर लेना, उसके अंदर ये आपका प्रॉब्लम नहीं आएगा। तो दोस्तों इस तरीके से जो व्हाट्सअप का जो गेस्चर है यानी कि बॉटम से आप टॉप पे ले जाएंगे, I hope मैंने आपको बहुत ही अच्छी तरीके से ईजी वे में बता दिया है। एंड वहाँ पे जाके आप लॉगिन कर लेना, फ़ोन नंबर डालकर बैकअप एंड रीस्टोर चैट कर लेना। यदि आपको नहीं पता कि कैसे आप रीस्टोर करेंगे चैट को, तो उसका लिए मैंने वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। जब आप नंबर डालेंगे तो आपका सारा चैट वहाँ में वापस आ जाएगा, फोटो वीडियो सब कुछ। तो जाके उस वीडियो को भी देख लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much guys.